नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए विज्ञान से लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न है, लिंग गुणसूत्र क्या है? लिंग गुणसूत्र क्या है? तो देखिए, इस प्रश्न का उत्तर कैसे देना है। प्रश्न आपको पूछा जाएगा कि लिंग गुणसूत्र क्या है, तो यहाँ उत्तर में यह आंसर लिखिएगा। लिखिएगा, मानवों में कुल तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं और संख्या कितना हो जाएगा, तेईस दोनों छियालीस। मानव में छियालीस गुणसूत्र होते हैं यानी तेईस जोड़े। तो मानवों में कुल तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं, जिसमें से जिसमें से अंतिम तेईसवां जोड़ा लिंग गुणसूत्र कहलाते हैं। इसी के कारण कोई मानव नर या मादा, नर मतलब नर मतलब हो गया पुरुष और मादा मतलब हो गया नारी यानी औरत के रूप में जन्म लेते हैं। नर यानी पुरुष, पुरुष में गुणसूत्र क्या पाया जाता है? एक्स और वाई पाया जाता है। पुरुष में, पुरुष में गुण क्या पाया जाता है? एक्स और वाई लिंग लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। पर मादा में एक्स एक्स पाया जाता है। मादा में क्या पाया जाता है? एक्स एक्स, यानी कि मादा मतलब महिला में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र होते हैं। अब देखिए, तो देखिए नर यानी कि पुरुष में क्या होता है? एक्स और वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं और महिला में क्या पाया जाता है? एक्स एक्स पाया जाता है। अगर पुरुष का गुणसूत्र एक्स और महिला का एक्स तो है ही है, तो ये दोनों जब मिल जाएगा तो क्या हो जाएगा? लड़की पैदा होगा। अगर पुरुष नर, नर का गुणसूत्र वाई और महिला का तो एक्स रहे करता है, जब ये एक्स वाई मिल जाएगा तब क्या होगा? लड़का पैदा होगा। तो समझ गए यहाँ पे कि मानव में कुल तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया जाएगा कि मानव में गुणसूत्र की संख्या कितनी है, तो आपको कितना लगाना है? छियालीस लगाना है। और अगर जोड़े पूछा जाए तो तेईस लगाइएगा। तो मानवों में कुल तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं, जिसमें से अंतिम तेईसवां जोड़ा लिंग गुणसूत्र कहलाता है। इसी के कारण कोई मानव नर या मादा, पुरुष या महिला के रूप में जन्म लेता है। नर एक्स वाई, नर एक्स वाई लिंग गुणसूत्र होते हैं, पर महिला में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र होते हैं। तो आप समझ गए, प्रश्न था लिंग गुणसूत्र क्या है, तो समझ गए लिंग गुणसूत्र क्या है।